फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाएंगे China Grass। तो मैंने ली हूँ आधा लीटर दूध। ये है Agar Agar China Grass। आप देख सकते हैं ये घास घास जैसी कंटेंट में है। और ये शक्कर है, पाँच से छः चम्मच मैंने शक्कर ली हूँ। और ये है इलायची। तो सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे और दूध को उबाल आने के लिए रख देंगे। तो ये China Grass की जो recipe है एकदम इजी है और एकदम सिंपल है। आप इसे जब मन चाहे तब बना सकते हैं, बस कुछ ही मिनटों में ये बन के रेडी हो जाता है। और इसे ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है। और Agar Agar जो है China Grass जो है वो दो कंटेंट में आता है। ये एक ऐसा घास कंटेंट में आता है और एक दूसरे भी कंटेंट में आता है। मैं नेक्स्ट टाइम वो बताऊंगी उसका तरीका कि कैसी होता, कैसा बनता है वो। इसे हमें डायरेक्टली दूध में डालना है और उसे हमें पानी में उबालना है। ये वाला दूध में डालने से फटता नहीं है, मगर जब दूध को उबाल आता है तब हमें इसे, इस China Grass को हमें दूध में डालना है और इसे कंटिन्यू हिलाना है और ये दूध में ही पक जाता है। हमें शक्कर जो है वो बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये पूरा पिघलने के बाद हमें इसमें शक्कर मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा दूध जो है उबल रहा है, उसमें China Grass जो है पक रहा है। जब तक कि ये पिघलता नहीं है China Grass तब तक हमें हिलाते ही रहना है और हमें वहाँ पे गैस के पास खड़े ही रहना है बस दो तीन मिनट के लिए। दो तीन मिनट में ये पक जाता है आराम से। अब हम इसमें शक्कर डालेंगे और शक्कर पिघलने के साथ हम गैस को बंद कर देंगे। अगर आप इसमें कोई फूड कलर ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी कलर इसमें आप ऐड कर सकते हैं, मगर मैं कोई कलर ऐड नहीं करूँगी, मुझे वाइट ही रखना है। तो इस तरीके से आप अभी गैस बंद कर देंगे। अब हम इसे गैस के ऊपर ही एक दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब हम लेंगे कंटेनर। कंटेनर आप ऐसा भी ले सकते हैं, मैंने ये केक टिन जो होता है वो ली हूँ, आप प्याला टाइप, बाउल टाइप भी ले सकते हैं। आपके पास जो अवेलेबल है वो आप ले लें, ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने ली हूँ वही आपको लेना है। और अब इसमें हम पूरा डाल देंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने डाली हूँ। अब इसके ऊपर आपके पास अगर ड्राई फ्रूट है तो आप डाल दें, इसके ऊपर डेकोरेट करें, वरना नहीं करें, नहीं डालें तो भी चलेगा। प्लेन भी आप China Grass खा सकते, बहुत ये टेस्टी और यमी होता है। ये मैंने डाली हूँ ड्राई फ्रूट और उसके बाद डाली हूँ थोड़ा सा हल्का ज़ाफ़रान। अगर आपके पास कोई एसेंस है जैसा कि वनीला एसेंस या और भी कोई फ्लेवर का, तो आप डाल सकते हैं इसके अंदर। अब इसे हम दो घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर रख देंगे। अब दो घंटे के बाद हम देखेंगे हमारी China Grass जो है किस तरीके से रेडी हुआ है। अब मैं पीस को कट कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा थिक करना है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं आधे घंटे के लिए और आपका जो China Grass है वो एकदम ज़्यादा थिक हो जाएगा।
तो फ्रेंड, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेके ज़रूर आऊँगी इंशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.